नमस्कार, Ajayastromoneyguru में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आप सभी के साथ दीक्षा। Ajayastromoneyguru से आप सभी से मुखातिब होती हूं। आज की तारीख है 11 जून, वार है मंगलवार। शो में हम बात करेंगे मसूर के बारे में। भारत के सुदूर दक्षिणी राज्य केरल में इस बार 30 मई को ही दक्षिण पश्चिम मानसून पहुंचा था। वहीं भारतीय मौसम विज्ञान विभाग और एक प्राइवेट मौसम एजेंसी ने जून सितंबर 2024 के चार महीनों में दीर्घकालीन के सापेक्ष देश में 106 प्रतिशत बारिश होने की संभावना जताई है। हालांकि जून में अपेक्षाकृत बरसात कम रहने की आशंका व्यक्त की जा रही है, मगर बाद के महीनों में जोरदार बारिश होने की उम्मीद है। रबी सीजन में लगभग सोलह दशमलव पचास लाख टन लाल मसूर के उत्पादन का अनुमान है। वहीं उद्योग व्यापार क्षेत्र का मानना ये है कि वास्तविक उत्पादन 11 से 12 लाख टन से ज़्यादा है। मसूर फसल की कटाई समाप्त हो चुकी है। घरेलू प्रभाव में अन्य दलहनों की तुलना में मसूर का भाव पिछले कुछ महीनों से लगभग स्थिर बना हुआ है, क्योंकि कनाडा और ऑस्ट्रेलिया सहित कुछ अन्य देशों से इसकी विशाल मात्रा का आयात हो रहा है, लेकिन नई घरेलू फसल भी तैयार होकर मंडियों में आ रही है। अब इसकी कीमतों में भी अचानक बढ़ोतरी होने लगी है। इससे स्पष्ट संकेत मिल रहा है कि या तो घरेलू उत्पादन सरकारी अनुमान से काफ़ी कम है या फिर किसानों ने इसका स्टॉक रोकना शुरू कर दिया है। दोस्तों, हमारे चैनल को लाइक करना, सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे हम आपको देश दुनिया की खबरें दे सकें। बड़े बड़े उत्पादकों की आगामी महीनों में मसूर का भाव और भी तेज होने की उम्मीदें हैं। चुनावों की अवधि के दौरान दलहनों की सरकारी बिक्री पर भी काफ़ी हद तक रोक लगी थी। वहीं मार्च 2024 के दौरान भारत में करीब अड़सठ हज़ार टन मसूर का आयात हुआ, जो मई 2023 के बाद का सबसे छोटा आयात आंकड़ा था। आमतौर पर देखा जाता है कि मार्च अप्रैल में नई घरेलू फसल की जोरदार कटाई व आवक होने से मसूर का आयात कम होता है। मार्च में ऑस्ट्रेलिया से करीब उनतालीस हज़ार टन व कनाडा से अट्ठारह हज़ार टन मसूर मंगाई गई, जबकि शेष आयात रूस सहित कुछ अन्य देशों से हुआ है। इन सब के बाद भी वित्त वर्ष दो हज़ार तेईस चौबीस की संपूर्ण अवधि के दौरान मसूर का कुल आयात उछलकर सोलह दशमलव सत्तर लाख टन के ऐतिहासिक रिकॉर्ड पर जा पहुंचा है। वहीं किसानों से करीब एक दशमलव पच्चीस से एक दशमलव पचास लाख टन मसूर की सरकारी खरीद होने का अनुमान है। वहीं एजेंसियों के पास इसका कुल स्टॉक छः लाख टन के करीब पहुंचा है। दोस्तों, Ajayastromoneyguru बयालीस commodities पर काम करके पूर्ण विश्लेषण के साथ आपको और जानकारी देते हैं। किसी भी जानकारी के लिए आप हमारे नंबर पर कॉल कर सकते हैं, हमसे संपर्क कर सकते हैं। नमस्कार।